Hello students, आज इस वीडियो में हम आपकी Magnification Topic से Related सारी Confusion दूर करने जा रहे हैं तो वीडियो को पूरा देखें, आखीर तक देखें अब इसमें आप देखेंगे कि Magnification का Formula क्या होता है देखें, Magnification का Basic Formula है M equal to H dash upon H या H image I, HO, Height of Object अब इसके जो दूसरे Formula हम पढ़ते हैं वो M equal to minus V upon U या M equal to plus V upon U ये Mirror के लिए हम पढ़ते हैं और ये Lens के लिए पढ़ते हैं इनका Magnification का जो Data दिया हुआता है Numerical में उससे कोई Relation नहीं है इन दो Formula का तो आप इससे कभी भी Magnification को समझने की कोशिश ना करें ये सिर्फ Numerical Calculation के काम आएंगे बड़ जो Magnification पेपर में दिया होगा उसको सिर्फ आप इस Formula से ही समझने की कोशिश करेंगे अब इसमें Magnification के तीन केसिज होते हैं इन तीनों का क्या मतलब है हम समझते हैं और उससे पहले हम देखते हैं कि M जो होता है उसकी कोई Value होती है लेट से प्लस टू तो इसमें दो Parts होते हैं एक होता है Numerical Value और दूसरा होता है Sine ठीक है तो हम इसमें जब यह हम M less than 1 कह रहे हैं M equal to 1 कह रहे हैं और M greater than 1 कह रहे हैं तो हम यह सिर्फ और सिर्फ Numerical Value के बारे में कह रहे हैं इसको हम समझेंगे आगे भी कि यह कैसे सिर्फ और सिर्फ Numerical Value के बारे में कह रहे हैं Sine के बारे में क्यों नहीं कह रहे हैं क्योंकि Numerical Value बताती है कि Object आपका Small है यानि Diminished है या Same Size है या Enlarged है यानि अगर M की कोई Numerical Value दे रखी है तो उसको Sine को भूल जाएए और Numerical Value को देखना है अगर Less Than 1 है तो Small होगी अगर Equal है तो Same Size होगी और अगर M Greater Than 1 है तो Enlarged होगी Numerical Values के साथ हम इसको देख लेते हैं यहाँ पर देखिए कि Let's say पहला की सम Small का ले लेते हैं Small तो H Object हमारा है Let's say 4 cm और H Image चुब बन रहा है H- यह HI चुब भी आप यूज़ करना चाहें HI that is 2 cm तो आपको दिख रहा है कि 4 cm का Object 2 cm का बना है तो यह Small यह diminished image बनी है Image बनी है तो M का formula H- upon H use करेंगे तो 2 upon 4 that is 1 by 2 अब देखिए यह जो numerical value है यह less than 1 है तो हम कहते हैं कि M is less than 1 अब same size की बात करते हैं same size की बात करते हैं same size की तो इसकी इसमें H Object let's say 4 cm H image dash ले ले लेते हैं वो भी 4 cm M equal to magnification होगा H- upon H that is 4 by 4 equal to 1 तो यहां पर क्या निकल के आया M is equal to 1 कब जब same size होगा अब तीसरा case आता है enlarge का enlarge image का enlarge में माल लिया कि object की height H object equal to 4 cm है और H image या H dash आपका 8 cm है तो आपका M equal to आया H dash upon H that is 8 by 4 that is 2 तो यह value 2i तो 2 is greater than 1 इसका मतलब है M is greater than 1 ठीक है तो यहां पर आपने देखा कि 1 by 2 less than 1 1 equal to 1 और 2 greater than 1 तो आपका जो यह information है यह से match हो गई कि जब M less than 1 होगा तो small बनेगी M equal to 1 होगा तो same size बनेगी और अगर M greater than 1 होगा तो enlarge बनेगी ठीक है अब हम देखते हैं कि फिर plus minus का क्या फरक पड़ता है देखिए M equal to H dash upon H अब हमें याद है sign convention से कि अगर object उपर है तो उसकी height जो है वो positive sign की होगी तो अगर by chance image भी उपर ही बनी तो H dash भी positive होगी तो अगर दोनों positive हैं तो positive upon positive result positive आएगा इसका मतलब क्या हुआ कि M equal to positive में आता है तो H dash भी positive ही होगा इसका मतलब M positive का मतलब है erect image बनेगी image बनेगी अब मान लो कि inverted image बनी है तो object erect है तो H equal to positive हो गया but image हमारी inverted बनी है तो H dash जो होगा वो negative होगा तो यहाँ पर जब हम substitute करेंगे value तो क्या होगा negative upon positive तो negative upon positive हमेशा negative आएगा इसका मतलब क्या आया कि M negative होगा तो वो H dash भी negative होगा या यह कहेंगे कि अगर M negative है तो इसका मतलब है कि image inverted है ठीक है तो positive sign का मतलब यहाँ पर हम देखेंगे कि sign दो हुए एक positive sign और एक negative अगर positive sign है तो erect image बनेगी और अगर negative है तो inverted बनेगी ठीक है तो यह आपका हो गया अब हमें example ले लेते हैं कि let's say कि आपके पास एक value है M equal to plus 2 and M equal to minus 2 तो इनका क्या मतलब हुआ देखें numerical value हम देखें तो numerical value 2 is greater than 1 यानि M is greater than 1 और M greater than 1 का मतलब है enlarge यहाँ पर 2 numerical value greater than 1 यानि M greater than 1 यानि enlarge बट sign की बात करते हैं sign है positive तो positive sign का मतलब है erect तो image erect है जबकि यहाँ पर negative sign का मतलब है कि image inverted है तो यह आपका case हुआ अब हमें पता है कि enlarge किस में बनती है enlarge हमारी बनती है concave mirror में concave mirror में तो यह दोनो concave mirror के ही case हो गए पट erect बनेगी तो यह कौन सा case होगा erect बनती है हमारी जब sixth case होता है object between F and P बनेगी जबकि inverted हमारी enlarge बनेगी inverted वाली आप देख लेंगे यहां से लेएगे inverted हमारी बनेगी वो भी concave में ही बनेगी concave में ही बनेगी और कौन से case में बनेगी fourth and fifth case में fifth case में बनेगी वो हम यहां पर नहीं लिख रहे हैं अब इसका एक और important हम discuss कर लेते हैं जो paper में काफी बार आता है तो देखते हैं कि इसका क्या मतलब है m equal to plus one और m equal to minus one देखिए one size से यह तो पता चल रहा है कि object जो है same size का है same size तो same size दो उसमें बनते हैं एक बनेगा plane mirror में और एक बनेगा concave mirror में तो but plus sign बताता है कि यह erect है और erect जो है plane mirror में ही बनती है जोकि minus sign अगर हम यहाँ पर लगा देते हैं तो minus का मतलब हुआ inverted और inverted image जो बनती है वो concave mirror में ही बनती है तो आप देख रहे हैं कि numerical value enlarged और diminished यह same size बताएगा जबकि plus और minus जो है वो आपके बताएंगे plus और minus बताएंगे आपके erect यह inverted तो कभी भी यह confusion ना करें कि अगर value m equal to minus 1 दे रखी है तो इसका मतलब यह नहीं है कि minus 1 is less than 1 तो यह आपका case हो गया क्योंकि negative 1 1 से छोटा होगा नंबर लाइंग पर आप देखेंगे तो इसका मतलब यह नहीं होगा कि यह m less than 1 है यह totally गलत concept है हमें सिर्फ numerical value ही देखनी है तो यह m का मतलब यहाँ पर सिर्फ numerical value है तो अगर m की numerical value less than 1 है diminished m की numerical value 1 है same size और अगर m की numerical value greater than 1 है तो enlarge ठीक है आपका यह concept याद रखेंगे और आप numerical में कभी भी magnification से related कोई भी mistake नहीं करेंगे I hope यह video आपको पसंद आया होगा बहुत पसंद आया होगा like जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और channel को जरूर subscribe कीजिए Thank you very much एमोस्तोंय कीजिए